हेलो एवरीवन, आज हम क्लास सेवेंथ एनसीईआरटी के इंग्लिश बुक से एक्सपर्ट डिटेक्टिव सिक्स चैप्टर के हार्ड वर्ड के मीनिंग हिंदी में समझेंगे। ध्यान दीजिए, इस वीडियो में हम केवल पार्ट वन के ही वर्ड्स के मीनिंग समझेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट, क्यूरियस। क्यूरियस यानी उत्सुक। मार्बल, कंचे। रोल्स यानी लुढ़कना। चांस यानी मौका। क्रुक मतलब अपराधी। सिक्स्थ है स्केर्ड। स्केर्ड यानी दागदार या घाव के निशान से युक्त। पोलाइट यानी नम्र। मॉन्स्टर यानी राक्षस। अफोर्ड यानी समर्थ होना या दे सकना। प्रोबेबली यानी संभवतः। एलेवेंथ देखेंगे स्टैश्ड अवे। स्टैश्ड अवे यानी छिपा कर रखना। एग्जैक्टली बिल्कुल। डाउटफुल यानी संशयात्मक। सर्टनली यानी निश्चित रूप से। स्टार्विंग यानी भूखे मरना। डाउनस्टेयर्स यानी नीचे की तरफ। एक्सक्लेम यानी भावावेश में अचानक चिल्लाकर कुछ कहना। हिडन यानी छिपा हुआ। ट्रंक मतलब लोहे की पेटी। वैसे तो ट्रंक यानी तना होता है, लेकिन इस चैप्टर में यहाँ मीनिंग होगा लोहे की पेटी। पेज नंबर 86 पर एक सेंटेंस आया है, he must have lots of money hidden somewhere, maybe in that trunk in his room. Rubbish यानी बकवास। आगे बढ़ते हैं। इंटरप्ट यानी हस्तक्षेप करना। स्कार्स यानी दाग। बर्न यानी जला हुआ। फर्मली यानी दृढ़तापूर्वक। अनश्योर यानी अनिश्चित। परहैप्स यानी शायद। क्वाइट यानी काफ़ी। एनॉय यानी परेशान होना या तंग करना। अपसेट यानी उदास होना। गॉन्ट मतलब भूख या किसी रोग के कारण दुबला पतला होना। अपीयरेंस यानी बाहरी रूप रंग। स्टार्विंग यानी भूखे मरना। नॉक मतलब खटखटाना। थ्रस्ट यानी किसी को अचानक या झटके से कुछ देना। पीक यानी झांकना। आगे बढ़ते हैं। डिसअपॉइंटेड यानी हताश होना। पैटिंग यानी थपथपाना। मील्स मतलब भोजन। स्ट्रेंज यानी विचित्र। स्टाउट यानी मजबूत और मोटा। वियर्स यानी पहनना। अनलाइक मतलब भिन्न। हार्डली यानी मुश्किल से। प्रोग्रेस मतलब प्रगति होना। इंक्वायरीज यानी पूछताछ। सॉर्ट आउट यानी किसी समस्या का हल ढूंढना। ट्रैप यानी जाल में फंसाना। साई यानी आह भरना। क्रिमिनल्स मतलब अपराधी। रिटॉर्ट यानी त्वरित प्रत्युत्तर देना। आगे बढ़ते हैं। हाउस ब्रेकर यानी सेंधमार। मॉनसून्स यानी मानसून। ब्लाइंडिंग यानी चकाचौंध। फ्लैश यानी चमकदार रोशनी। लाइटनिंग मतलब बिजली चमकना।
थंडर यानी गड़गड़ाहट, रोरिंग यानी गरजने वाला, रोल्स मतलब लुढ़कना, फ्यूरी यानी क्रोध, फ्लडिंग मतलब पानी से भरी या बाढ़ वाली, डाउनपार मतलब मूसलाधार वर्षा, बर्स्ट यानी विस्फोट, अनएक्सपेक्टेड मतलब अप्रत्याशित तरीके से।
इसी के साथ ये वीडियो यही समाप्त होता है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट टू के हार्ड वर्ड के मीनिंग समझेंगे।